इस बार मैं गाँव आई थी तो मेरा गाँव में कटहल का जो पेड़ है उसमें छोटा छोटा कटहल हुआ था और देख के मेरे को इतना खुशी हुआ कि मेरे को बनाने का बहुत मन किया क्योंकि मैं कटहल पेड़ से तोड़ के कभी नहीं बनाई हूँ, पहले बार बनाऊँगी तो मैं एक कटहल काट ली हूँ पेड़ से और इसको हम काटेंगे। तो चलिए देखिए, इसको मैं कभी नहीं काटी हूँ, पहली बार काट रही हूँ क्योंकि मैं मंडी से ख़रीद के ही बनाती हूँ हमेशा। और काटने के लिए हाथ में मैं थोड़ा सा सरसों तेल लगा ली हूँ क्योंकि इसमें आठा रहता है तो सरसों तेल लगाना ज़रूरी है। और अब देखिए मैं कैसा कटहल को काट रही हूँ और ये जो पंखी है इसी में मैं काटूँगी। और पहले बार काट रही हूँ तो मेरे को डर भी लग रहा और हाथ में मैं पहले से तेल लगा दी हूँ, इसीलिए फिसलने का भी डर लग रहा था। तेल को पहले नहीं लगाना था, मैं पहले लगा दी थी क्योंकि मेरे को पता नहीं था। तो अब ये हाँ, फ़िलहाल हो गया है बीच से अलग दो दो हिस्सा में काट चुका है। अब इसका डंठन भी मैं काट ली हूँ और डंठन को काट लेने के बाद इसको मैं आधा, बीच से आधा कर लूँगी फिर से। तो बीच से इसको काट ली हूँ और बीच से काट लेने का बाद इसका मैं छिलका निकाल लूँगी। तो इसी टाइम आपका हाथ में तेल लगाना है, मेरे को पहले पता नहीं था और मैं पहले एकदम तेल लगा ली थी हाथ में तो इसीलिए फिसल रहा था। तो अब अच्छा से इसको मैं काट ले रही हूँ। देखिए छिलका आप पूरे तरह से काट चुका है। इसके बाद इसका जो बीच का हिस्सा है ना, इसको काट देना है और इसको निकाल के इसको नहीं पकाना है। ये थोड़ा सा हार्ड रहता है तो इसको नहीं पकाते हैं। तो अब हम इसको स्लाइस में काट लेंगे कटहल को और पेड़ से तोड़ के कटहल बनाने का मज़ा ही कुछ अलग है और इसका स्वाद भी इतना अच्छा लगता है कि मैं क्या बताऊँ, आप अगर पेड़ से तोड़ के बनाते हो तो आपको ही पता चलेगा, नहीं तो ये बहुत मेरे को खुशी भी लग रहा था। तो देखिए ये मैं सारे काट ली हूँ और आधा कटहल मैं रख दी हूँ क्योंकि मेरे को ज़्यादा हो जाएगा लग रहा था। तो आधा मैं काट ली हूँ, इसी को पकाऊँगी। तो मैं चूल्हा में के पास आई हूँ और एक सॉसपैन में मैं हल्दी और नमक डाल दी हूँ और ये पानी उबालते ही कटहल को मैं डाल दी हूँ। और पहले मैं कटहल को धो ली थी, जो कि मेरा वीडियो में नहीं दिखा पाई हूँ। और कटहल को धो, धोने का बाद ही मैं इसको उबाल लूँगी। जस्ट इसको नमक और हल्दी देके उबाल लूँगी। अच्छा से एक से दो मिनट इसको उबालना है। और जब ये उबाल जाता है तो इसके बाद हम इसका पानी ड्रेन कर देंगे।
तो दीजिए, ये उबल चुका है दो मिनट तो इसका पानी ड्रेन कर दिया। अब हम इसे पकाएँगे। तो एक देगची में मैं तेल डाल दी हूँ, सरसों तेल, और ये सरसों तेल में पकाने में बहुत टेस्ट लगता है। सरसों तेल में ये गर्म होते ही मैं इसे कटहल को डाल दी हूँ और कटहल को हम हल्का सा भून लेंगे। आप चाहे तो अलग से एक कढ़ाई में कटहल को भून के इसको पका सकते हो, लेकिन मैं इसी देगची में पतीला जो भी मैं इसी में पकाऊँगी तो इसी में ही मैं इसको भून ली हूँ। तो इसको ज़्यादा भूनना नहीं और ज़्यादा तेल में भी भूनना का ज़रूरत है ही नहीं, इसको थोड़ा सा तेल के ही भून लेना है। और देखिए ये भून ली हूँ। अब थोड़ा बहुत जो तेल बचा था उसी में मैं आलू डाल दी हूँ। ज़्यादा आलू मैं नहीं ली हूँ, यहाँ एक ही आलू ली हूँ, छोटा-छोटा टुकड़ा में काट ली हूँ और इसको थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ आलू में और आलू को भी मैं भून के उठा ली हूँ। अब और थोड़ा सा तेल डाल दी हूँ, इसी में पकाना है मेरे को तो इसी में तेल तेल डाल दी हूँ और जीरा तेज़पत्ता डाल के एक प्याज बारीक काट के मैं डाल दी हूँ। अब प्याज को हम भून लेंगे कलर चेंज होने तक। और जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाता है तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट हम डाल देंगे। अब इसके बाद हम डालेंगे सारे बेसिक मसाला जो किचन में सबका रहता है। तो सबसे पहले मैं नमक डाल दी हूँ और ध्यान से नमक डालें क्योंकि पहले उबालने का टाइम कटहल को नमक डाली थी। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक तिहाई चम्मच धनिया पाउडर डाल के इसे लो फ्लेम पे भून लेंगे। और भूनने का टाइम हम इसमें थोड़ा सा पानी डाली हूँ ताकि मसाला जले ना। और इसे अच्छा तरह से भून लेने का बाद कवर करके पानी डाल, थोड़ा सा पानी डालेंगे और कवर करके दो मिनट मसाला को पकने देंगे। दो मिनट बाद भुने हुए कटहल और आलू को हम मसाला में डाल देंगे और उसके बाद इसे हम भूनेंगे। तो लो मीडियम फ्लेम पे इसे हम भूनेंगे दो से तीन मिनट। इसे अच्छे तरह से भून लेते हैं।
दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप यहाँ तक अगर मेरा वीडियो देख चुके हैं तो मेरा वीडियो में छोटी छोटी टिप्स आपसे आपको कुछ सीख मिले हैं तो आप मेरा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी वीडियो के लिए मेरा रेसिपी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ मैं इसको भून चुकी हूँ, लगभग तीन मिनट मैं भून ली हूँ और इसमें हम ढाई गिलास पानी डाल दिए हैं और दो हरी, दो तीन हरी मिर्च डाल दिए हैं। मेरे को हरी मिर्च पसंद है इसीलिए। और इसे कवर करके मैं 10 minute medium to low flame पे पका लेंगे। और आखिर में मैं यहाँ गरम मसाला पाउडर डाल दे रही हूँ, इसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको कवर दे, कर देंगे और 10 मिनट पका लेंगे। 10 मिनट बाद कटहल का टेस्टी टेस्टी सब्जी बन के तैयार हो जाता है। सच में पेड़ से तुरंत काट के, तुरंत पका के और तुरंत खाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है और इसका टेस्ट बहुत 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 ज़्यादा होता है।
आप भी इसी।
इस तरह से बनाइए और मुझे फीडबैक दीजिए आपका कैसा बना है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक आप खुश रहे और सब्सक्राइब करने बिल्कुल मत भूलिएगा नए रेसिपी के लिए। अल्लाह हाफिज़।